Hello dear students, welcome back to my channel physics SPC. एक स्टूडेंट ने एक क्वेश्चन पूछा कि रेफरेंस लेवल से एच हाइट ऊपर पोटेंशियल एनर्जी पॉजिटिव कंसीडर करते हैं और रेफरेंस लेवल से एच हाइट नीचे पोटेंशियल एनर्जी नेगेटिव कंसीडर करते हैं। जब एच अर्थ की रेडियस कंपेयरिंग बहुत छोटा हो, दैट मीन्स टेन किलोमीटर से छोटा अगर हम कंसीडर कर लें तो ये फॉर्मूला हम यूज करते हैं, लेकिन पॉजिटिव नेगेटिव क्यों करते हैं, ऐसा एक क्वेश्चन एक स्टूडेंट ने पूछा गया। तो इसके बारे में थोड़ी सी चर्चा करते हैं। सॉल्यूशन देखो, सबसे पहले एक ग्राउंड बना लेते हैं। मान लो ये ग्राउंड है, तो यहाँ पे एक बॉडी है, इसका मास स्मॉल एम है और ये इनिशियल पोजीशन है इसकी। तो ये बॉडी यहाँ से मूव करके अगर यहाँ आ जाए, एच हाइट ऊपर चले जाए, तो इस देखो ग्रेविटेशनल फोर्स तो नीचे तरफ लगेगा एम जी, है ना, ये ग्रेविटेशनल फोर्स हो गया। Work done by gravitational force निकालें हम, work done by gravitational force, तो W is equal to work done by gravitational force I से एफ तक जाने में निकाल लें। तो फोर्स तो हो गया एम जी, डिस्प्लेसमेंट हो गया एच। तो फोर्स लग रहा है नीचे और डिस्प्लेसमेंट हुआ है, बॉडी मूव करी है आई से एफ ऊपर, तो डिस्प्लेसमेंट ऊपर है तो एंगल आ गया 180 डिग्री, तो माइनस का एम जी एच, ठीक है। अच्छा, अब हम जानते हैं कि जो चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी होती है, पोटेंशियल एनर्जी में जो चेंज है वो माइनस का work done by conservative force होता है। Change in potential energy equal to minus का work done by conservative force. यहाँ पे जो ग्रेविटेशनल फोर्स है वो कंजर्वेटिव फोर्स है, उसे लिख सकते हैं डेल्टा यू बराबर माइनस का work done by gravitational force, conservative force होता है इनिशियल टू फाइनल, तो इसे लिख सकते हैं U final minus U initial is equal to minus का और डब्ल्यू इस ग्रेविटेशनल फोर्स की वैल्यू पुट कर दें तो माइनस का एम जी एच। तो जो change in potential energy I U final minus U initial, ये प्लस का एम जी एच आई। ये आपकी चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी है इनिशियल पॉइंट और फाइनल पॉइंट के बिटवीन कितना पोटेंशियल एनर्जी में चेंज आया एम जी एच। देखो फिजिक्स में change in potential energy define है, पोटेंशियल एनर्जी डिफाइन नहीं है। पोटेंशियल एनर्जी अगर किसी पॉइंट की निकालनी होती है तो एक रेफरेंस पॉइंट मानना पड़ता है, और रेफरेंस पॉइंट वो पॉइंट होता है जहाँ पर हम पोटेंशियल एनर्जी को जीरो एज्यूम कर लेते हैं, एज्यूम करना पड़ता है बेटा। अच्छा, एक पॉइंट और बता दूँ कि जो चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी है, change in gravitational potential energy is independent होती है किससे, independent of reference frame, reference frame, reference point कह दो।
कि किस पॉइंट पर आपने पोटेंशियल एनर्जी जीरो एज्यूम करी है, उससे इंडिपेंडेंट है। आपको दो पॉइंट की पोटेंशियल एनर्जी निकालनी थी आई से एफ तक की, तो आप आई से एफ तक का वर्क डन निकाल लो ग्रेविटेशनल फोर्स द्वारा और लिख लो इक्वल। तो इंडिपेंडेंट है, दैट मीन्स दो पॉइंट के बीच में जो पोटेंशियल एनर्जी में चेंज होगा वो कांस्टेंट रहेगा। कोई से भी दो पॉइंट जैसे U F minus U I, ये कांस्टेंट ही रहता है बेटा, और ये इक्वल होता है किसके, work done by conservative force के नेगेटिव साइन के, या डब्ल्यू एक्सटर्नल के बराबर लिख सकते हैं अगर काइनेटिक एनर्जी में कोई चेंज नहीं हो रहा हो तो। ठीक है, अभी तो इतना ही समझो। दूसरा, ये जो Gravitational Potential Energy होती है, potential energy is depends on reference point. Reference point जो Gravitational Potential Energy है वो रेफरेंस पॉइंट पर डिपेंड करती है। रेफरेंस पॉइंट बदलोगे तो पोटेंशियल एनर्जी चेंज हो जाएगी, बट दो पॉइंट के between change in potential energy constant रहेगी, वो नहीं चेंज होगी क्योंकि वो रेफरेंस पॉइंट से इंडिपेंडेंट होती है। इसका क्या मतलब है, अब इसका मतलब बताता हूँ नेक्स्ट पेज पर। जैसे मैं इसी आर्टिकल में चलूं और मैं क्या करूँ, ग्राउंड को, दैट मींस इनिशियल पोजीशन को, ये इनिशियल पोजीशन थी, ये ग्राउंड है, और ये इसकी फाइनल पोजीशन थी, एच हाइट पर पहुँच गया ये बॉडी। यहाँ पे पोटेंशियल एनर्जी यू एफ है और यहाँ पे यू आई है। मैं ग्राउंड को रेफरेंस लेवल मान लेता हूँ, gravitational reference level, reference point मान लिया मैंने। जिसको हम रेफरेंस पॉइंट मान लेंगे उसकी पोटेंशियल एनर्जी जीरो हो जाएगी बेटा, तो ये जीरो हो गई। अब एफ की निकालनी है तो देखो यहाँ पे आप पुट करके देखिए, U F minus U I is equal to M G H थी। यू आई आपने अगर जीरो माना है, रेफरेंस पॉइंट है ये, रेफरेंस लेवल कह सकते हो आप, है ना। यू आई तो जीरो माना तो यू एफ कितना आया, ये जीरो रख दिया, ये एम जी एच, तो यू एफ कितना आया, प्लस का एम जी एच आया देखो आपका। तो रेफरेंस ग्राउंड से नहीं बेटा, ग्राउंड से मतलब नहीं होता है कि आप ग्राउंड से देखो, रेफरेंस लेवल से हाइट एफ रेफरेंस लेवल से नापेंगे बेटा हम एच। अगर इस रेफरेंस लेवल के ऊपर आ रहा है तो देखो प्लस का आ रहा है M G H, reference level मैंने इसको माना, तब यू एफ बराबर एम जी एच है। लेकिन हम रेफरेंस पॉइंट अगर ये मान रखा है तो देखो चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी कितनी है बेटा यहाँ पे, U F minus U I, U F कितना बेटा एम जी एच माना आपने ये रहा, और यू आई कितना जीरो, तो ये तो कितना है चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी mgh, तो चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी तो एम जी एच थी ही ना, चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी, ये चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी तो है डेल्टा यू, ये एम जी एच थी और अभी भी एम जी एच है, है ना। अच्छा, दूसरा केस क्या हो सकता था कि मैं रेफरेंस पॉइंट बदल देता हूं, जैसे ये तो इनिशियल पॉइंट है, You I potential energy थी, और ये एच हाइट पर आपका पोटेंशियल एनर्जी है यू एफ। अब मैं रेफरेंस पॉइंट इसको मान लूं, रेफरेंस लेवल इसको मान लूं, gravitational reference level. Reference level मानने का मतलब यहाँ पे पोटेंशियल एनर्जी जीरो मान लूं, तो मैंने पोटेंशियल एनर्जी जीरो मान ली। अब यू आई की वैल्यू निकालूं कितनी होगी, तो फिर अपने इनिशियल केस पे आ जाऊं, U F minus U I कितना था, एम जी एच था, एम जी एच। देखो रेफरेंस लेवल जैसे मैंने बदला तो पोटेंशियल एनर्जी बदल गई। देखो पहले इस वाले पॉइंट की पोटेंशियल एनर्जी कितनी थी, एम जी एच थी, अब कितनी हो गई, जीरो। तो रेफरेंस पॉइंट बदल दिया, पोटेंशियल एनर्जी चेंज हो गई, है ना। यू आई का पहले कितनी थी, जीरो थी, अब कितनी हो जाएगी, तो यू एफ जीरो रखो minus U I is equal to M G H, तो यू आई आया कितना, माइनस का एम जी एच। तो देखो रेफरेंस लेवल से अगर नीचे है तो पोटेंशियल एनर्जी नेगेटिव आई, और रेफरेंस लेवल से, ग्राउंड से मतलब नहीं है, रेफरेंस लेवल तुमने कौन से पॉइंट को माना, तो रेफरेंस लेवल तुमने इसको माना तो ऊपर है तो प्लस के M G H, reference level से नीचे है तो माइनस के M G H. Reference level से एच देखेंगे बेटा, रेफरेंस लेवल पर हम पोटेंशियल एनर्जी भी जीरो मानते हैं और हाइट भी वहां पर जीरो मानते हैं, है ना, एच जीरो। यहाँ पे रेफरेंस लेवल माना था तो यहाँ पे पोटेंशियल एनर्जी भी जीरो मानी थी और एच भी जीरो माना था। एच में यहाँ पे जीरो मान रहा हूं, इससे एच ऊपर गया हूं, इसमें रेफरेंस लेवल इससे एच नीचे गया हूं, ऐसे समझूंगा, है ना। तो पोटेंशियल एनर्जी जीरो। लेकिन देखो इसमें भी अगर मैं चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी निकालूं, मैंने रेफरेंस पॉइंट बदला तो पोटेंशियल एनर्जी बदल गई, पोटेंशियल एनर्जी चेंज हुई है, क्योंकि इनिशियल जीरो थी, अब इनिशियल एम जी एच है माइनस की, पहले फाइनल वाली एम जी एच थी, अब फाइनल वाली जीरो है, लेकिन चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी देखेंगे U F minus U I, U F कितना जीरो और ये कितना माइनस का एम जी एच, ये कितना आया प्लस के एम जी एच। देखो चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी अभी भी प्लस के एम जी एच ही आ रही है, पहले भी एम जी एच थी। तो पोटेंशियल एनर्जी जो चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी है वो इंडिपेंडेंट है रेफरेंस पॉइंट से। रेफरेंस पॉइंट आप कहीं भी मान सकते हो, है ना, लेकिन रेफरेंस पॉइंट बदलने से पोटेंशियल एनर्जी में जरूर चेंज आएगा, है ना। तो इसका मैंने एक पॉइंट निकाला, एक कंसेप्ट निकाला, अगर ये सब इतना समझ में आया तो इसका कंसेप्ट इतना निकल के आया कि अगर हम रेफरेंस लेवल से, ग्राउंड से नहीं, रेफरेंस लेवल जिस पॉइंट को हमने कंसीडर किया उस जगह पर पोटेंशियल एनर्जी जीरो मानेंगे, उससे अगर हम एच हाइट ऊपर हैं तो potential energy mgh लिखेंगे प्लस में, और एच हाइट रेफरेंस लेवल से, ग्राउंड से मतलब नहीं है, एच हाइट नीचे है रेफरेंस लेवल से, तो पोटेंशियल एनर्जी लिखेंगे माइनस के mgh। लेकिन एक बात और समझ लीजिए, ये हमेशा वैलिड नहीं होता है, है ना। ये mgh तब तक सही है जब तक एच जो है बहुत कम है अर्थ की रेडियस के कंपेयर में। अब कितना कम, बहुत कम तो बोल दिया, तो कितना कम तक से ले सकते हैं, तो जब h less than 10 kilometre तक, लेस देन या इक्वल टू 10 किलोमीटर तक हम जी को कांस्टेंट मान सकते हैं बेटा। जानते हो ऐसा मैं क्यों कह रहा हूं, ये वैलिड क्यों नहीं है, इससे ज्यादा हाइट पर क्यों वैलिड नहीं है, क्योंकि ज्यादा हाइट पर अगर हम जाते हैं तो जी घटने लगता है बेटा, और हम तो यहाँ पे जी को कांस्टेंट मान के चल रहे हैं, है ना। तो इसके लिए इतनी रेंज के लिए जब बहुत छोटा हो 10 किलोमीटर तक, तो आप जी को कांस्टेंट एज्यूम कर सकते हो बेटा। चेंज तो हो रहा होगा, बहुत नेग्लिजिबल चेंज आ रहा होगा, लेकिन कांस्टेंट कंसिडर कर सकते हो। और इस सिचुएशन में जी कांस्टेंट कर लोगे तभी ये फॉर्मूले वैलिड है। अगर जी घटेगा, वेरी करेगा, तो फिर ये वैलिड नहीं रहेगा। फिर वो हम ग्रेविटेशन में जाके स्टडी करते हैं उस चीज को, है ना। तो ये ध्यान रखिए, रेफरेंस पॉइंट से कितना अगर ऊपर होगा तो प्लस के एमजीएस लिखेंगे और नीचे होगा तो माइनस के एमजीएस लिखेंगे। मैंने प्रूव करके दिखाया। पढ़ते रहिए और खुश रहिए। Thank you.